नमस्कार एक फिर सु आगए था पूर टूडेज के अमारे सरी उसकारिक्रम में और अभी-अभी उत्रपरदेश से एक नई ख़बर आ रही है योगी आदिते नाथ ने किया एलान मिर्त इंस्पेक्टर के परिवार को मुआपजा देने का जी हाँ बुलन सहर में जिस तरीके से गोवंश के नाम पर सब इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंग की हत्या कर दी गई उसके बाद उत्रपरदेश के मुखे मंतरी योगी आदिते नाथ ने उनके परिवार को 50 लाख रुपए का मुआपजा देने का एलान किया है योगी आदित नातने शुबोध कुमार सिंग की पतनी को 40 लाख रुपए और माता पिता को 10 लाख रुपए के आर्थिक मुआबजे का एलान किया है इसके अलाबा दिवगंत सुबोध कुमार सिंग के आशुद परिवार को भी आसाधारन पेंशन और परिवार के किसी एक सदस्य को मृतक आशुद के तोर पर सरकारी नौकरी की नौकरी देने का भी अलान किया गया है बतादे कि घटना पर दुख जताते हुए योगी आदितनाथ ने दो दिन के भीतर मामले की जाँच रिपोर्ट पेस करने का भी आदेश दे दिया है देर इस पूरी घटना पर बयान जारी करते हुए योगी आदितनाथ की ओरते कहा गया है कि बुलन सहर के चिंग रावठी में गो वंशिय पसुओं के अवशेस मिलने की वज़े से जिस तरीके से उग्र भिर ने स्याना के कतेवाल कोतवाल इंस्पेक्टर सुबोद कुमार को मौट के घात उतार दिया है उस पर हमें बेहद दुख है इसके अलावा अस्थानिय निवासी सुमीत की मौत पर भी मुखे मंत्री ने दुख ज़ताया है जनकारी के अनुसार स्याना थाना छेतर की चिंग रावठी पुलिस चौकी छेतर में गो कशी की सुचुना पर जम करके बवाल हुआ ग्रामीनों ने पुलिस पर जम करके पत्थराओ किया और पुलिस चौकी में खरे वाहनों में आग भी लगा दी घटना न स्याना थाना अइंचार सुबोत की मौत हो गई गुसाई ग्रामीनों ने पुलिस चौक खरे वाहनों को आग के हवाल कर दिया पूलिस को भी दौरा दौरा कर पीटा है इस दौरान होई फाइरिंग में एक इस्पेक्टर की मौत होगी जो बहुत ही निंदनीय है जो बहुत ही दुखी बात है हम अमीद करते हैं राज सरकार चीजों को सहीम बढ़ते और अपने राज में हालाद ठीक करें चीजों को सही तरीके से जाच करवाई और उनको नयाग मिले थैंकियो सो मच एकर आप हम यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें जरूर सब्सक्राइब करें अब फिर आजिर होंगे कुछ नहीं और इंपोर्टन्ट और ब्रेकिंग निउस के साथ तब तक लिए धन्यवाद कीप वाच